Hello Friends आज मैं आपके लिए Digital Electronics की नई वीडियो लाया हूँ तो आज हम देखेंगे कि Fixed Point Representation क्या होता है तो अब जो हम देखेंगे यह Topic तो इसमें जो Point है यह Fixed Point Represent Point मतलब जो हमारा Real Data Type होता है उसके Number जो हमारे Real मतलब Original Data है उसके कितने Number है जो हमारे Real Type वो हमारे 3 Path में रहते हैं Sine Field, Integress Field और Fraction Field Sine, Integress Field और Fraction Field अब हमारे कोई भी Number है कोई भी Number है वो हमारे 3 Path में उसे Divide करते हैं Sine Field में, Integress Field में और Fraction Field में अब हम Binary का एक Number देखते हैं 1001.101 001 हमारे यह RushBe butter 1 यह देखते है Zinc Sine Fieldthis number 2 वो हमारे फैले नंबर 1 यह फैले नंबर है 1 यह जो देखते है 1 जेसान पॉइंड-by हम कह सकते हैं मतलब हम एक ही नंबर से एक हम बाइनेरी के फोर्म में हमें यह तीनो पाद मिल जाते हैं तो इसमें अब हम देखते हैं कि हम इसमें 32 bit format से कैसे तीनो पाद देख सकते हैं 32 bit पहला bit जैसे मैंने starting को बताई है हमारा sign field है दूसरा 15 bit में यह हमारा integral field है फिर 15 plus 1, 16 फिर 16 बचाओ वो हमारा फ्रेक्सनल तो हमारे binary में हमें पता है कि दो ही नंबर से हम computer में represent करते हैं या 0 से या 1 में हमारे इसमें यह fixated 0 मतलब हमारा positive रहता है 1 मतलब हमारा negative रहता है इनकों 3 में से represent करते हैं नेगितिव और positive में हमारा पहला है sign magnitude representation दूसरा is sign first representation तीसरा is sign second representation इसके अबारे में दीटेल से आपको बताएंगे अगली वीडियो में कि हम sign magnitude representation किया है sign first representation किया है sign second representation किया है तो यह सब मैं आपको अगली वीडियो में बताँगा अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगए तो हमारे इस वीडियो को लाइक कमेंट हो शेयर जरूर चारे और सब्सक्राइब तक चलना ब्लक नलू हो जगो जाओगागा ये लाओगा चाहँ है लाओगागा।